तो बच्चों, हमने carts and wheels का पूरा चैप्टर, आपकी जो बुक में चैप्टर है उसका पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दिया है। अगर आपको वो, आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए। यहाँ पे हम worksheet देखने वाले हैं जो आपके एग्ज़ाम में आपको बहुत हेल्प करेगा। तो यहाँ पे तीन चार worksheets है, उसे पूरा सॉल्व करेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ। तो पहले जो क्वेश्चन है, fill in the blanks, the radius is dash dash of the diameter. ठीक है, रेडियस डायमीटर का कितना होता है? हाफ होता है। ठीक है, जो भी अगर कोई भी circle आप ले रहे हैं तो उसका जो रेडियस है वो हमेशा डायमीटर के कितना होता है? हाफ। आप हाफ को ऐसे लिख सकते हैं या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं। The longest chord of a circle is called, जो लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है circle की उसे हम बोलते हैं डायमीटर। क्या बोलते हैं? Diameter. The distance around the circle is called, जो डिस्टेंस होता है पूरा circle का, जैसे स्क्वायर का या फिर रेक्टेंगल का, जैसे एरिया पेरीमीटर होता है, वैसे जो the distance around the circle is called circumference. क्या बोलते हैं? सर्कमफरेंस। सर्कमफरेंस, ठीक है। उसके बाद the diameter of a circle, diameter of a circle always passes through its centre. हमेशा कहाँ से जाता है डायमीटर? सेंटर से जाता है। The dash dash divides the circle into two equal part. Circle को को दो, कौन दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है? तो उसका डायमीटर करता है। The distance from the centre of the circle to the boundary in any direction is called radius of the circle. Centre से स्टार्ट होके अ, किसी भी बाउंड्री तक हम कोई भी डायरेक्शन से जो निकाल सकते हैं वो है रेडियस। आगे का क्वेश्चन देखेंगे, टिक द करेक्ट ऑप्शन. यहाँ पे आपको बस टिक करना है। A circle always has dash dash centres. कितने सेंटर होते हैं circle को हमेशा? बस one. The line segment that join the centre of a circle the boundary. Centre से बाउंड्री तक कौन जाता है? रेडियस। उस सेगमेंट को क्या बोलता है? Radius. A circle is dash dash figure. Open figure है, क्लोज फिगर है कि ओपन कर्व? तो ये क्लोज फिगर है। इसके बाद a circle is form by, ये जो circle है वो कौन से फॉर्म में होता है? कर्व फॉर्म में होता है। ठीक है, कौन सी लाइन से बनता है? कर्व लाइन से बनता है। Choose the option which is circle. यहाँ पे कौन सा circle है? आपको दिख रहा है कि ये सेकंड वाला जो ऑप्शन है वो वाला circle है। अगली ये देखते हैं हम worksheet. तो देखिए, find the radii of the following circle in M M. यहाँ पे आपको खुद मेजर करना है, आप स्केल लेंगे और यहाँ पे उनको मेजर करेंगे, उनका रेडियस, उनके सेंटर से बाउंड्री तक उसका मेजरमेंट एम एम में लिखना है आपको। Identify the parts of each circle. अभी पार्ट्स आइडेंटिफाई करेंगे, देखिए मैं तीन सॉल्व कर देती हूँ, बाकी के आप खुद करेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो। तो डायमीटर क्या होता है, हमेशा सेंटर से पास होता है और बाउंड्री के दो पॉइंट्स को कनेक्ट करता है, जैसे ए और बी ने किया है। उसके बाद कॉर्ड क्या होती है, कॉर्ड भी सर्कल के दो पॉइंट्स को ज्वाइन करती है, बट वो सेंटर से नहीं जाती, इसलिए डी सी जो लाइन है वो क्या कर रही है, सर्कल के दो पॉइंट्स को जोड़ रही है, ज्वाइन कर ज्वाइन कर रही है, बट वो सेंटर से नहीं जा रही है, इसलिए डी सी क्या है, उसका कॉर्ड है। रेडियस क्या होता है, सेंटर से लेकर उसके कोई भी पॉइंट तक, जो सर्कल की जो बाउंड्री होती है वहाँ पे कोई भी पॉइंट पे कनेक्ट करती है। तो ओ एक्स हमारा क्या हो गया है, ओ एक्स हमारा है रेडियस। उसके बाद बी वाला फिगर देखिए, उसमें जो डायमीटर है वो कौन है, डायमीटर हमारा है ई सी, उसके बाद कॉर्ड है हमारा बी डी और रेडियस है हमारा ओ ए। उसके बाद सी वाली फिगर देखेंगे, सी वाली फिगर में हम देखेंगे तो हमारा जो डायमीटर है वो है एन क्यू और जो कॉर्ड है वो है एम आर और रेडियस है हमारा सेंटर से बाउंड्री तक ओ पी। डी वाली फिगर देखेंगे, हमारा डायमीटर है आर टी, क्योंकि वो सेंटर से पास होकर सर्कल के दो पॉइंट को जोड़ रहा है, आर टी। उसके बाद कॉर्ड जो है वो है क्यू एस और रेडियस है हमारा ओ पी। तो यहाँ पर मैंने डी तक आपको सॉल्व करके दिया है, ई और एफ आप खुद सॉल्व करेंगे, बस आपको पार्ट्स के जो नेम है वो लिखने हैं। चलते हैं अगली worksheet की तरफ। गिव द रेडियस, यहाँ पे radius, give the radius if the diameter of the circle is. आपको रेडियस फाइंड करना है यहाँ पर, ठीक है, आपको यहाँ पर रेडियस फाइंड करना है अगर उसका डायमीटर ये रहेगा, ठीक है। तो रेडियस हमेशा क्या होता है, डायमीटर का हाफ होता है। नाइन सेंटीमीटर अगर है तो नाइन को टू से डिवाइड करेंगे हम, ठीक है, नाइन को टू से डिवाइड करेंगे तो टू फोर ज़ार एट, रिमाइंडर इज़ वन, और यहाँ पे अगर हम ज़ीरो लगाते हैं तो यहाँ पे हम पॉइंट देंगे और फिर टू फाइव ज़ा टेन, तो टेन माइनस टेन ज़ीरो हो जाएगा और हमारा आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। अगर सेवन सेंटीमीटर है तो हमारे फिर से वैसे ही हम सॉल्व करेंगे। अगर हमारा डायमीटर सेवन सेंटीमीटर है तो हम इसे टू से डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, फिर से वन आ जाएगा, यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ पर पॉइंट आ जाएगा। जब भी हमें ज़ीरो रखना हो वन के आगे या किसी भी नंबर के आगे तो ऊपर जो क्वोशंट होता है उसमें हम क्या लगाते हैं, पॉइंट लगाते हैं। तो टू फाइव ज़ा टेन, टेन माइनस टेन ज़ीरो, तो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा। हमारा रेडियस क्या आ जाएगा यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव। ठीक है, आगे देखते हैं, जो जी दी गया है आपको फोर्टीन सेंटीमीटर है, तो फोर्टीन सेंटीमीटर का आधा होता है सेवन सेंटीमीटर। अगर रेडियस फोर्टीन सेंटीमीटर है तो उसका आधा सेवन सेंटीमीटर रेडियस होगा। फिफ्टीन सेंटीमीटर है तो फिफ्टीन को भी हम क्या करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, हमारा रिमाइंडर वन बच जाएगा, इसलिए हम आगे ज़ीरो देंगे, यहाँ पर ऊपर पॉइंट रखेंगे, टू फाइव ज़ार टेन। ठीक है, टेन माइनस टेन ज़ीरो, इसलिए हमारा आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। ठीक है, आगे है ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो ट्वेल्व सेंटीमीटर अगर हमारा डायमीटर है तो उसका आधा कितना होगा, सिक्स सेंटीमीटर हमारा रेडियस होगा। फोर सेंटीमीटर अगर डायमीटर है हमारा तो हमारा रेडियस होगा टू सेंटीमीटर। अगर ट्वेंटी टू सेंटीमीटर हमारा डायमीटर है तो उसका आधा इलेवन सेंटीमीटर हमारा क्या होगा, रेडियस होगा। सिक्सटी फोर अगर हमारा डायमीटर है तो हमारा रेडियस होगा थर्टी टू सेंटीमीटर, उसका आधा। सिक्स सेंटीमीटर है तो थ्री सेंटीमीटर रेडियस होगा। बाकी के जो ये तीन है उसको आपको खुद सॉल्व करना है। आपको डायमीटर दिया गया है और आपको रेडियस फाइंड करना है। तो हमें पता है कि रेडियस डायमीटर का आधा रेडियस होता है, तो जो डायमीटर की वैल्यू दी गई है उसको आपको आधा करना है। ठीक है, आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं। Give the diameter if the radius of the circle is, बोलूँ give the diameter of the radius. यहाँ पे क्या किया है अभी, रेडियस दिया गया है तो हमें डायमीटर फाइंड करना है। ठीक है, 4.5 सेंटीमीटर को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हमें पता है कि रेडियस का दुगना डायमीटर होता है। 4.5 मल्टीप्लाइड बाय 2, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं 4.5 प्लस 4.5, 5 प्लस 5 10, ये आ जाएगा जीरो, यहाँ पर पॉइंट और ये one, four plus four eight plus one nine, nine point zero मतलब पॉइंट के बाद अगर जीरो आए तो हम उसे कंसिडर नहीं करते, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा नाइन, क्या आ जाएगा नाइन सेंटीमीटर। अगर हमारा रेडियस फिफ्टीन सेंटीमीटर है तो fifteen plus fifteen thirty centimetre हमारा डायमीटर हो जाएगा। सेवन पॉइंट फाइव है तो सेवन प्लस सेवन फोर्टीन और फाइव प्लस फाइव वन, इसलिए फिफ्टीन सेंटीमीटर। ये आपको आना चाहिए, ओरली आपने एडिशन भी करती आनी चाहिए। सेवन सेंटीमीटर रेडियस होगा तो seven plus seven fourteen centimetre हमारा रेड डायमीटर होगा।
अगर हमारा रेडियस टू सेंटीमीटर हुआ तो हमारा डायमीटर होगा फोर सेंटीमीटर। अगर हमारा रेडियस फोर सेंटीमीटर हुआ तो हमारा डायमीटर होगा एट सेंटीमीटर। अगर ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव होगा तो twenty five plus twenty five fifty और point five plus point five one, ठीक है। तो हमारा fifty plus one fifty one centimetre. Sixty four centimetre हुआ तो sixty four plus sixty four, four plus four eight और सिक्स प्लस सिक्स टू, तो हमारा डायमीटर जो है वो होगा one twenty eight centimetre. Six point five होगा तो सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व और point five plus point five one होता है, तो twelve plus one thirteen centimetre. One point five हुआ तो वन प्लस वन टू और पॉइंट फाइव और point five plus point five और पॉइंट फाइव को एडिशन करेंगे तो वन आएगा, तो two plus one three centimetre. Twenty five centimetre हमारा रेडियस हुआ तो हमारा डायमीटर होगा फिफ्टी सेंटीमीटर और थर्टी थ्री सेंटीमीटर अगर हमारा रेडियस हुआ तो हमारा डायमीटर होगा सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर। आगे देखते हैं, trace the following dots with pencil and compass. आप ऐसे भी पेंसिल से, पेंसिल और कंपास का यूज़ करके आपको जो ये डॉट दिए गए हैं उसको आपको ज्वाइन करना है, ठीक है, ये आप खुद कर सकते हैं। Draw a draw circles of different size using a coin, bottle, bottom part of a bottle and a glass. Colour the largest circle made yellow and the smallest circle made green. आपको क्या करना है, कॉइन, अलग अलग कॉइन लेने हैं, उससे अलग अलग साइज के circle ड्रॉ करने हैं। उसके बाद अलग अलग बॉटल लेके बॉटल की जो बॉटम होती है या फिर ग्लास का जो बॉटम होता है उसके साथ आपको circle ट्रेस करना है और जो बड़े circle है उनमें येलो कलर फिल करना है और जो छोटे रहेंगे उसमें ग्रीन कलर फिल करना है। Draw circles for the following radii. Radii का मेजरमेंट लेके आपको circle ड्रॉ करना है। ये कैसे करेंगे, कंपास लेंगे, पहले कंपास लेंगे, उसके बाद स्केल लेके उसे पेपर पर रखकर टिप में, कंपास की टिप में और पेंसिल में हम क्या करेंगे, टू सेंटीमीटर का डिस्टेंस पहले मेजर कर लेंगे और उसके बाद सेंटर ड्रॉ करके सेंटर के साथ हम circle ड्रॉ करेंगे। तो आपको ऐसे ही करना है। आपको वीडियो भी मिल जाएगी, जैसे प्रैक्टिकल वीडियो होगी इसकी तो मैं वो सेंड कर दूंगी, ठीक है। तो इस, ये रेडियस के साथ, इस मेजरमेंट के साथ आपको circle बनाने हैं। आगे की worksheet देखते हैं। Circle the object which have a circular base. ऐसे ऑब्जेक्ट को circle करिए कि जिसका जो बेस है, बेस मतलब जिस पे वो चीज़ खड़ी है, ठीक है, तो वो अगर circle, सर्कुलर शेप में है तो उसको आपको circle करना है। तो ये पहला जग का भी है, बटन भी है, ये नहीं है, ये भी नहीं है। उसके बाद कप और सॉसर है, उसके बाद ये है, बन है, ये भी circle में नहीं है एक्चुअली। क्रेयॉन्स का बेस जो है वो भी circle में होता है, बुक का नहीं होता। आगे देखते हैं, draw three circles of equal radii on the corners of the following triangle X Y Z taking A B C as the centre. Hint देखो यहाँ पर दी गई है, आपको क्या करना है सिंपली, ये जो है ना ए का कॉर्नर है, बी का कॉर्नर है, सी का कॉर्नर है, इसे आपको एज अ सेंटर यूज करके आपके कंपास का टिप रखकर आपको तीनों साइड, तीनों कॉर्नर से circle बनाना है। वैसे आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, ठीक है। आपको पहले क्या करना है, ए कॉर्नर पे टिप रखेंगे और circle बनाएंगे, then सी कॉर्नर पे टिप रखेंगे कंपास की, circle बनाएंगे और फिर बी पे बनाएंगे। तो ये जो डायग्राम है वो यहाँ पर बन जाएगी। आगे देखते हैं, name the parts of the following circle. ठीक है, कौन सा parts कौन सा है। पहले तो हमने, अ, parts के नाम लिखे थे, यहाँ पे, अ, कौन सा पार्ट है ये, ठीक है। ओ क्या है हमारा सेंटर, ओ ई क्या है, ओ ई है हमारा रेडियस, उसके बाद डी सी हमारा क्या है डायमीटर, उसके बाद ए बी है हमारा डायमीटर, उसके बाद एफ जी है हमारा कॉर्ड, ओ डी क्या है हमारा ओ डी, ये देखो ओ सेंटर है और डी बाउंड्री पे कोई पॉइंट लेके उसमें रेडियस ड्रॉ किया है, तो ये है हमारा रेडियस। तो ये हो गई हमारी worksheets कंप्लीट। अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में भेज सकते हैं, ठीक है। ये worksheet का हेल्प आपको आपकी एग्जाम में ज़रूर होगा। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और चा-, वीडियो को लाइक और शेयर करिए।